चोरी के आरोप में युवक को पेड़ पर बांध कर नीचे जलाय आग। तालिबानी सजा को देख हर कोई दन ग्राम प्रधान की कर्तूट। वीडियो वाइरल होने पर पुलिस ने पीडित की तहरीर पर मुकदमा दर्च कर प्रधान को जेल भेजा। फिरोजाबाद जिले के थाना शिकोहाबाद दिवाईची के ग्राम प्रधान ने गाव के ही एक युवक को चोरी के आरोप में तालिबानी सजा दी। प्रधान ने अपनी पत्नी और पुत्रों की मदद से आरोपी युवक को पकड़ कर उसके हाथ पैर बांदे और गाव के बाहर खड़े बर्गत के पेड़ पर लटका दिया। इतना ही नहीं उसके नीचे आग जला कर उसे जिन्दा जलाने का प्रयास किया। जब इसका वीडियो वाइरल हुआ तो पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए आरोपी युवक को बुला कर उसकी तहरीर पर पाँच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्जकर आरोपी प्रधान को गिरफतार कर जेल भेज गिया। गाव दिवाइची निवास कि देखिए थर्ड अपराइल को एक वीडियो वाराल हुआ था सोसिल मेडिया पर जिसके बारे में जब जनकारी प्राप्त की गई तो पदा चला कि यह वीडियो थाना शिकोहाबाद के गाव दिवाइची का है और यह घटना दिनांग 28 मार्च की है उस वीडियो में एक वेक्ति को पेट से लटका हुआ दिखा गया और उसमें नीचे से आग लगाई गई थी और काफी लोग वहां पे 71 थे जनकारी प्राप्त की गई तो पदा चला कि यह डिवाइची गाउं का जो परधान विशुन दयाल है यह स्वेम और उसके पर पर हम लोगों ने ततकाल एफायर दर्च की और इसमें छे लोग नामजद हुए इसमें से आज हम लोगोंने परधान को गिरफतार कर लिया है बाकी जो शेष मुल्य में उनकी गिरतारी बहुँ जल्दी की जाएगी और एविदेंस के अधार पर इसमें हम लोगों कर वाई झाल झाल